यह है class twelve physics chapter four गतिमान आवेश और चुंबकत्व। अभी हम लोग प्रश्न जो है 4.4 को सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके पहले वाले वीडियो में मैंने यहाँ पर 4.3, फिर 4.2, 4.1 सभी मैंने बता दिए हैं इधर, ठीक है। नहीं देखे तो जाकर के देखिए, प्लेलिस्ट में दिया गया है class twelve physics numerical, ठीक है। तो प्लेलिस्ट होगा, वहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सभी प्रश्नों को ईजिली मैंने बताया है और आप लोग समझ जाएंगे, ठीक है। चैनल को अभी तक यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियो के जो यहाँ पर जो आपको जो न्यूमेरिकल जो मिलेंगे वो आप लोग बना सकेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो न्यूमेरिकल मिल रहे हैं वह सब जितने न्यूमेरिकल है सभी आप लोग प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। अभी हम लोग देखिए 4.4 को सॉल्व करेंगे। देखिए क्या कहता है, वयोमस्थ खींचे क्षैतिज बिजली के तार में 90 एम्पियर विद्युत धारा पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित हो रही है। व्यमस्थ खींचे क्षैतिज मतलब यहाँ क्षैतिज बिजली का तार है, ठीक है, क्षैतिज व्यमस्थ खींचे क्षैतिज बिजली का तार है, ठीक है, जो जिसमें जो 90 एम्पियर का विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है। कितना धारा का मान आपको पता चल गया, कितना है 90 एम्पियर, और दिशा भी यहाँ पर पता चल गया है कि धारा की दिशा क्या है, पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर तार का तो लंबाई नहीं दिया गया है, तो तार का जब लंबाई नहीं दिया रहे तब कौन सा फॉर्मूला बैठाना है, बी बराबर mu naught by four pi two I by R, ठीक है। तो यही वाला फॉर्मूला जिसके जो उसके पहले वाले प्रश्नों में मैंने बताया था, तो वही वाला वही वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। इतना आपको पता चल गया। तार से 1.5 मीटर नीचे, तार से 1.5 मीटर नीचे लेंगे हम लोग, ठीक है। 1.5 मीटर किधर लेना है, नीचे लेना है, ठीक है। विद्युत धारा के कारण उत्पन्न चुंबक क्षेत्र का परिणाम और दिशा क्या होगा, जो चुंबक क्षेत्र का परिणाम निकालना है और दिशा निकालना है, मैंने तो आपको सभी कुछ समझा ही दिया, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इसको बनाने बन, बना बनाते हैं हम लोग कॉपी में, ठीक है। देखिए ये वाला प्रश्न मैंने यहाँ पर पेज में लिखा हुआ है, कॉपी में लिखा है। देखिए ये वाला प्रश्न क्या कहता है कि व्यमस्थ खींचे क्षैतिज बिजली के तार में 90 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है पूर्व से पश्चिम की ओर। डायरेक्शन सबसे पहले बनाना मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चूंकि यहीं से आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। देखिए कहाँ से कहाँ तक बोला गया है, पूर्व से पश्चिम, ठीक है। डायरेक्शन इसमें हम दे देते हैं, ठीक है। ये हमने दे दिया नॉर्थ, ये हमने दे दिया साउथ, ये हमने दे दिया ईस्ट और ये हमने दे दिया वेस्ट, ठीक है। मतलब उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, ठीक दे दिया। अब यहाँ पर क्या बोला गया है, पूर्व से पश्चिम, तो पूर्व ये वाला है, हम सॉरी ये वाला हमारे क्या है, पूर्व है, ठीक है। तो पूर्व से पश्चिम, ईस्ट वेस्ट, पूर्व से पश्चिम, तो पूर्व से पश्चिम की ओर धारा की दिशा यानी कि डायरेक्शन आपको आई का पता चल गया, जो कि 90 एम्पियर इधर से बह रहा है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद क्या बोला गया, देखिए तार के 1.5 मीटर नीचे, तार के ये वाला तार है हमारा, ठीक है, और इस तार के 1.5 मीटर नीचे विद्युत धारा के कारण उत्पन्न चुंबक क्षेत्र ज्ञात करना, यानी कि यहाँ से, ठीक है, यहाँ से तार के नीचे यही वाला ना हुआ, तो यहाँ से लेकर के 1.5 मीटर मान लेते हैं ये वाला हमारा क्या है, यहाँ से डिस्टेंस हमारा यहाँ से यहाँ तक 1.5 मीटर, ठीक है।
तो यहाँ से आर का वैल्यू आपको पता चल गया और इस बिंदु पर क्या निकालना है, हमें चुंबक क्षेत्र निकालना है, मतलब यहाँ पर चुंबक क्षेत्र निकालना है, 1.5 मीटर दूर नीचे चुंबक क्षेत्र निकालना है, ठीक है। डायरेक्शन आपको पता है, चुंबक क्षेत्र कहाँ निकालना है वो भी पता है, फॉर्मूला में बैठाएंगे आंसर हमारा निकल जाएगा, ठीक है। क्या क्या दिया गया है हमारा, धारा दिया गया नब्बे एम्पियर का और जो उसकी जो आर जो है वो दिया गया है 1.5 मीटर दिया गया है। अब फॉर्मूला बैठाइए, बी बराबर क्या होता है, mu naught by four pi होता है ना, म्यू नॉट बाय फोर पाई का मान ten to the power minus seven, तो टू आई बाई are इतना हो गया। अब mu naught by four pi का मान कितना होता है, ten to the power minus seven होता है, टू का बैठा देंगे इंटू आई धारा कितना बढ़ रहा है नब्बे एम्पियर, are का मान कितना वन पॉइंट फाइव, पॉइंट उड़ गया ऊपर में चला गया, एक पॉइंट के बाद एक संख्या एक जीरो लग गया, ठीक है। ये अलग कट रहा है तो हम लोग काट देते हैं इधर, ठीक है। देखिए ये वाला इधर से कट जाएगा, यदि हम लोग चाहें तो नहीं भी काट सकते हैं अभी, ठीक है। इसको हम लोग अभी रहने देते हैं, ठीक है ना। देखिए इसको रहने देते हैं, बाद में सॉल्व कर लेंगे। देखिए ये वाला नौ है ना, और नौ को हम लोग लिख सकते हैं नौ गुना दस लिख सकते हैं ना, नौ गुना दस, तो दस को फिर ten to the power one हो जाएगा इधर, ठीक। तो उस प्रकार हम लोग सोच रहे हैं अभी। तो यहाँ पर देखिए नौ दूनी कितना हो गया, अट्ठारह हो गया बटे पंद्रह हो गया, ठीक है। क्योंकि यहाँ नौ हम लोग इसलिए नौ से गुना किए क्योंकि नौ गुना दस ये नब्बे जो है किस रूप में है, नब्बे किस रूप में है, नौ गुना दस के रूप में है, ठीक है। तो नौ को तो हमने लिख लिया, दस बचा, ten to the power one बचा, सब में ऐड कर देंगे, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो ten to the power minus seven हो गया, इसमें क्या है ten to the power one बचा है इसमें, तो वह प्लस वन कर देंगे और ये वाला हमारे कितना है प्लस वन हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर कितना हुआ अठारह बटे पंद्रह हो गया, और into ten to the power minus seven और plus two, minus seven plus two equal to minus five, तो यहाँ पर कितना हो गया माइनस फाइव हो गया, ठीक है। अब जब इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर डिवाइड कर देना है, पंद्रह लिखना है, अठारह लिखना है, ठीक है। पंद्रह एकम पंद्रह हो गया, कितना बचा बोलिए, तीन बचा ना, पॉइंट लेकर के जीरो उठाए, पंद्रह दूनी की तीस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आया one point two into ten to the power minus five tesla. कितना ईजी न्यूमेरिकल है ना, ठीक है। तो इस वीडियो को क्या करना है, लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। देखिए तो, तो यहाँ से आपको चुंबक क्षेत्र पता चल गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग ये वाला हमारा हो गया चुंबक क्षेत्र। अब यदि यहाँ पर बोला गया दिशा, ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, दिशा भी निकाल देना है इसका, ठीक है। तो इसका दिशा किधर होगा आप लोग थोड़ा सा सोचिए, आपको मैंने पहले भी बताया था दिशा, इसके पहले वाले प्रश्न में मैंने आपको बता दिया था। यदि धारा ऊपर की ओर बह रहा है तो डायरेक्शन किधर होगा चुंबक क्षेत्र का, बाहर की ओर होगा, ठीक है। यदि नीचे बह रहा है तो किधर होगा, अंदर की ओर होगा। और यदि पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम ना, पूर्व से पश्चिम की ओर बहे तो धारा किधर होगा, बाहर की ओर होगा। उत्तर से दक्षिण बहे तो धारा किधर होगा, अंदर की ओर होगा। आप लोग यहाँ पर छोटा सा एक फॉर्मूला याद कर लीजिए, ठीक है, कोई झंझट नहीं होगा। ऊपर रहे, ठीक है, और नीचे, ऊपर नीचे रहे तो क्या होगा, ऊपर रहे तो बाहर होगा धारा का चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन, ठीक है, और नीचे रहे तो चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन किधर होगा, अंदर की ओर होगा, ठीक है। और यहाँ पर पूर्व, पूर्व से पश्चिम, ठीक है, पूर्व से पश्चिम रहे तो क्या होगा, बाहर की ओर होगा, ठीक है, चुंबक क्षेत्र डायरेक्शन। और यदि यहाँ पर उत्तर, उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण रहे तो किधर होगा, पूर्व से पश्चिम था तो बाहर की ओर, उत्तर से दक्षिण रहे तो अंदर की ओर होगा।
तो यहाँ पर आप लोग, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, वैसे तो मैक्स मैक्सवेल का नियम आप लोग लगाइए तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा, ठीक है। जैसे धारा इधर से हमारा बह रहा है, ठीक है ना, इसको इस वायर को हमने ऐसे करके पकड़ लिया, धारा हमारे किधर बह रहा है, इधर बह रहा है, ठीक है। तो डायरेक्शन किधर हो गया, ये डायरेक्शन हो गया धारा का डायरेक्शन, तार को हमने इस प्रकार से पकड़ा है, क्लियर, तार को हमने इस प्रकार से पकड़ा है, डायरेक्शन इधर हो गया इसका, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो धारा किधर बह रहा है, ये जो हमारा जो डायरेक्शन, धारा की डायरेक्शन चुंबक, सॉरी चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन ये वाला है, जितना अंगुली चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन है, ये हमारा धारा का डायरेक्शन है। तो धारा इधर बह रहा है तो चुंबक क्षेत्र किधर बहेगा, तो आप लोग थोड़ा सा सोचिए, यहाँ पर बताया तो पूर्व से पश्चिम, ठीक है, तो धारा किधर बह रहा है, सॉरी धारा किधर, चुंबक क्षेत्र, तो चुंबक क्षेत्र किधर बह रहा है, बाहर की ओर, ऐसे करके बाहर की ओर। यदि इधर रहता तो ये अंदर की ओर बहता, सॉरी अंदर की ओर चुंबक क्षेत्र होता है, ठीक है। चुंबक क्षेत्र का बात हो रहा है यहाँ पर, धारा का नहीं अभी, ठीक है। तो धारा हमारा इधर बह रहा है, ठीक है, तो इसका चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन किधर होगा, यदि धारा इधर बहे तो चुंबक क्षेत्र किधर होगा, बोलिए बोलिए, हाँ अंदर की ओर होगा, किधर होगा, अंदर की ओर होगा, ठीक है, किधर होगा, अंदर की ओर होगा, ठीक। ये डायरेक्शन इधर बह रहा है हमारा, तो आ, ये जो चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन किधर होगा, चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन बाहर की ओर होगा। तो यहाँ पर चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन किधर होगा, बाहर की ओर, चूंकि ये वाला किधर पूरब से पश्चिम की ओर जा रहा है, तो मतलब कि ये चुंबक क्षेत्र का डायरेक्शन बाहर की ओर होगा, और यदि डायरेक्शन इधर रहता तो अंदर की ओर होता। प्रश्न तो आप लोग समझ गए हैं, ठीक है, मेरा वाला, मेरा बात आप लोग ने समझ चुके हैं, ठीक। तो यहाँ पर दिशा यदि बोले तो यहाँ पर क्या होगा, ये वाला बाहर की ओर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वाला प्रश्न मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक है। तो वैसे कोई डाउट तो होना नहीं चाहिए, मैंने आपको सभी कुछ बता दिया। तो इस वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।